नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग क्लास 11th math का Exercise-24 का क्वेश्चन नंबर 20 से देखने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 तो देख लेते हैं, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले इस वीडियो को जाकर देखिए, तब एक्सरसाइज आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें कह रहा है कि find the equation of the hyperbola. क्या कह रहा है कि हाइपरबोला का इक्वेशन फाइंड कीजिए whose vertices are 0, +-3। क्या कह रहा है, वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट कितना दिया गया, 0, +-3 दिया गया है and the eccentricity is 4, 3। Eccentricity का वैल्यू 4/3 दिया गया है। And also find the coordinate of its foci, और बताना कि फोकाई का कोऑर्डिनेट कितना होगा। दोस्तों देखिए हम लोग लिखेंगे यहाँ पे गिवन वर्टिसेज, वर्टिसेज कितना है 0, +-3। अब यहाँ पे देखिए जो वर्टिसेज का कोऑर्डिनेट दिया गया है उसमें क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, 0 है। तो लिखेंगे यहाँ पे since x coordinate of vertices is 0, so it is a vertical hyperbola। ठीक है, x coordinate 0 है, इसका मतलब है कि हाइपरबोला y axis के अलोंग होगा, इसीलिए क्या हो जाएगा, वर्टिकल हाइपरबोला हो जाएगा। अब देखिए तो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, देयरफॉर इक्वेशन वर्टिकल हाइपरबोला का इक्वेशन क्या होता है, y square upon में a square minus x square upon में b square equal to 1। इसका वैल्यू दोस्तों हम लोगों को निकालना है। अब आगे देखिए यहाँ पे तो लिखेंगे नाउ, देखिए वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट क्या दिया गया, वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट दिया गया 0, +-3। तो y axis के अलोंग जो हाइपरबोला बनता है उसका वर्टिसेस क्या होता है, ये होता है 0, +- a होता है। तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो a का वैल्यू कितना हो जाएगा बताइए, a का वैल्यू क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा। एंड देखिए इसेंट्रिसिटी का वैल्यू हम लोगों को दिया गया है, इसेंट्रिसिटी क्या दिया गया, 4/3 दिया गया है। तो इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, E equal to क्या होता है, c by a होता है। तो E for eccentricity, E का वैल्यू रख देंगे आप 4/3 इक्वल टू c upon में a, a का वैल्यू कितना है 3। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को 3c equal to कितना हो जाएगा 12। तो यहाँ से c equal to कितना हो जाएगा 12 अपॉन में 3, कैंसिल कर दीजिए, 4c equal to हो जाएगा हम लोग को 4। अब दोस्त देखिए जो इक्वेशन हम लोग निकालना है उसमें a and b का वैल्यू पता होना चाहिए। A का वैल्यू तो पता है लेकिन b का वैल्यू नहीं पता है। तो यहाँ पर हम लोग रिलेशन जानते हैं a b and c में, लिखेंगे we know that C equal to क्या होता है, root under a square plus b square. इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, c square equal to a square plus b square, whole square करेंगे तो ये रिजल्ट आएगा। तो c का स्क्वायर, c का वैल्यू 4, तो 4 का square equal to a square, a का वैल्यू कितना है 3, 3 का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। आगे देखिए 4 का स्क्वायर 16 इक्वल टू 3 का स्क्वायर 9 प्लस बी स्क्वायर। आगे देखिए ये 16 प्लस 9 को लेफ्ट में आया तो -9 इक्वल टू बी स्क्वायर। तो यहाँ से दोस्तों बी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा 7। अब लिखेंगे therefore required equation, therefore required equation, क्योंकि ए एंड बी का वैल्यू हम लोग को पता चल गया है, ए और बी स्क्वायर का। लिखेंगे इक्वेशन क्या है, वाई स्क्वायर अपॉन में, देखिए ये जो इक्वेशन था ना इसी का वैल्यू हम लोग निकालना था, इसको इक्वेशन 1 लेट कर लिए, ठीक है, आया वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon में b square equal to 1। Put कर दीजिए वैल्यू, ये वाई स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर, देखिए ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू आया है 3 आया है, यहाँ पे 3 पुट कीजिए, माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का वैल्यू है 7 इक्वल टू 1। इसका फाइनल आंसर दोस्तों हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन में 9, वाई स्क्वायर अपॉन में 9 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में 7 इक्वल टू 1। तो यही दोस्तों इसका फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। अब साथ में दोस्तों हमें निकालना था कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई। देखिए यहाँ पे देखेंगे therefore coordinate of foci, coordinate of foci, देखिए वाई एक्सिस के अलोंग हाइपरबोला है, तो कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा फोकाई का, ये हो जाएगा 0, प्लस माइनस सी, ये जगह 0, प्लस माइनस सी, सी का वैल्यू कितना, सी का वैल्यू है 4। तो ये दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। एक आंसर ये और दूसरा आंसर ये। I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 आप लोगों को समझ में आ गया होगा, बहुत आसान है, इस तरह क्वेश्चन आप लोगों को खुद से ही बन जाएगा। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 21। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 का आ रहा है कि find the equation of the hyperbola whose foci are 0, plus minus 13। क्या करा है कि हाइपरबोला का इक्वेशन निकाले जिसमें फोकाई कोऑर्डिनेट हम लोग ये दिया गया है and the length of conjugate axis is 24। देखिए दोस्तों इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे since x coordinate of foci is 0। देखिए x coordinate क्या है, 0 है ये फोकाई का, इसका मतलब है ये हाइपरबोला जो बनेगा सो क्या बनेगा, वर्टिकल, वाई एक्सिस के अलोंग बनेगा। तो लिखेंगे so it is a vertical hyperbola.
वर्टिकल हाइपरबोला हो गया। लेकिन देयरफॉर इक्वेशन क्या हो जाएगा वर्टिकल हाइपरबोला का, वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon में b square equal to 1। इसी का वैल्यू दोस्तों हम लोगों को निकालना है, इसको इक्वेशन 1 लेट कर लिए। चलो वैल्यू क्या होना चाहिए पता है ए एंड बी का। अब लिखेंगे गिवन में, गिवन फोकाई, फोकाई कोऑर्डिनेट कितना है 0, प्लस माइनस 13। तो वाई एक्सिस के जो अलोंग जो हाइपरबोला बनता है उसका फोकाई कोऑर्डिनेट कितना होता है 0, प्लस माइनस क्या होता है c होता है। तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो c equal to हम लोग क्या मिल जाएगा 13 मिल जाएगा। तो plus minus c equal to plus minus 13 है, तो प्लस वाले को प्लस के साथ कंपेयर करेंगे c equal to 13 हो जाएगा, या माइनस सी को माइनस 13 के साथ कंपेयर करें तो भी c equal to 13 ही होगा। एंड सेकेंड दिया गया लेंथ ऑफ कॉन्जुगेट एक्सिस। तो देखिए लेंथ ऑफ कॉन्जुगेट एक्सिस क्या होता है 2b होता है। देखिए and length of conjugate axis कितना दिया गया 24 दिया गया है, यानी कि लेंथ ऑफ कॉन्जुगेट एक्सिस क्या हो गया 2b equal to 24। यहाँ से b equal to कितना हो जाएगा 24 अपॉन में 2, कैंसिल कर दीजिए तो b का वैल्यू कितना मिल गया 12 मिल गया। अब दोस्त देखिए c का वैल्यू पता है, b का वैल्यू पता है, तो यहाँ से हम a का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे we know that देखिए c equal to कितना होता है root under a square plus b square होता है, या c square equal to a square plus b square हम लिख सकते हैं, होल स्क्वायर करेंगे बोथ साइड। तो आगे देखिए तो क्या है c का स्क्वायर, तो c का वैल्यू देखिए c का वैल्यू कितना 13, ये हो जाएगा हम लोगों को 13 का square equal to a square as it is plus b square यानी कि 12 का स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए, देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को 13 का स्क्वायर हो जाएगा 169 equal to a square plus 12 का स्क्वायर 144, ये हो जाएगा 169 प्लस 144 को लेफ्ट में ले जाए तो माइनस 144 इक्वल टू a square. आगे देखिए तो 169 में से 144 जाएगा तो हो जाएगा 25 इक्वल टू ए स्क्वायर। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं a square equal to 25। अब लिखेंगे देयरफॉर इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला, लिखेंगे देयरफॉर इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला। क्या इक्वेशन था वाई स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर, लिखेंगे यहाँ पे वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon में b square equal to 1। Value put कर लीजिए यहाँ पे, ये हो जाएगा y square upon a square, a square का value 25 minus x square upon में बी स्क्वायर, तो बी का वैल्यू देखिए दोस्तों कितना है, बी का वैल्यू है 12 है, ये हो जाएगा हम लोग को 12 का स्क्वायर इक्वल टू 1। आगे देखिए ये वाई स्क्वायर अपॉन में 25 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में 12 का स्क्वायर 144 इक्वल टू 1। तो यही दोस्तों रिक्वायर्ड आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 21 का। I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बहुत आसान है दोस्तों, इस तरह क्वेश्चन आप लोग खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 22। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि find the equation of the hyperbola whose foci 0, plus minus 10, foci coordinate हम लोग ये दिया गया and the length of whose latus rectum is 9 units। तो देखिए यहाँ पे फोकाई का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, 0 दिया गया, इसका मतलब है ये वाई एक्सिस के अलोंग हाइपरबोला बनेगा, यानी कि वर्टिकल हाइपरबोला बनेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे since x coordinate of foci is 0 so it is a vertical hyperbola। कैसा हाइपरबोला बनेगा, वर्टिकल हाइपरबोला। वाई एक्सिस के अलोंग जो बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, वर्टिकल हाइपरबोला। तो लिखेंगे देयरफॉर इसका इक्वेशन क्या होता है वर्टिकल हाइपरबोला का, तो वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon में बी स्क्वायर इक्वल टू 1। इसका वैल्यू हम लोगों को निकालना है। ये हो गया इक्वेशन 1। अब यहाँ लिखेंगे गिवन, लिखेंगे गिवन। देखिए फोकाई का कोऑर्डिनेट कितना दिया गया है, 0, प्लस माइनस 10 दिया गया है। तो जो वाई एक्सिस के अलोंग हाइपरबोला बनता है उसका फोकाई कोऑर्डिनेट कितना होता है, 0, प्लस माइनस क्या होता है, c होता है। तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो बताइए c का वैल्यू कितना मिल जाएगा, 10 मिल जाएगा। And length of latus rectum, देखिए लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना दिया गया, 9 यूनिट्स दिया गया है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना दिया गया, 9 यूनिट्स दिया गया है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम का फॉर्मूला क्या होता है, 2b square upon में ए। ये हो जाएगा 2b square upon में ए इक्वल टू 9। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, ये हो जाएगा 2b square equal to 9a। तो यहाँ से b square का वैल्यू निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा, 9a upon में 2। अब देखिए यहाँ पे हम लोग c का वैल्यू पता है और यहाँ b square है, तो हम लोग रिलेशन लगाएंगे यहाँ पे a b और c में जो रिलेशन होता है इसका, तो लिखेंगे we know that We know that c equal to root under a square plus b square, या c square equal to हम ऐसे भी कर सकते हैं a square plus b square. Value put कीजिए इसमें, देखिए c का स्क्वायर, तो c कितना है 10 है, ये हो जाएगा 10 का square equal to a square as it is plus b square, तो बी स्क्वायर जब कितना है 9a upon में कितना है 2। सॉल्व कीजिए इसको, तो देखिए ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर हो जाएगा 100 इक्वल टू, यहाँ पे इसका एलसीएम ले लीजिए तो 2, ये हो जाएगा 2a square plus 9a। अब इसको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, ये हो जाएगा 200 equal to 2a square plus 9a। आगे देखिए 2a square plus 9a plus 200 को राइट साइड में ले जाएंगे तो हो जाएगा माइनस 200 इक्वल टू 0। आगे देखिए अब इसका हम लोग क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे। देखिए यहाँ पे तो 2 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 400। देखिए यहाँ पे देखिए 400 का हम लोग क्या किए हैं, यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन निकाले हैं। ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे कितना चाहिए, 9 आना चाहिए। देखिए ये हो गया 25 और ये हो गया 16, तो 25 में 16 जाएगा तो कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। इसको लिख सकते हैं 2a square minus 16a plus 25a minus 200 equal to 0। देखिए 25 में से 16a जाएगा तो कितना हो जाएगा, 9a हो जाएगा, और इस दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा हम लोग को, निगेटिव का 400। तो निगेटिव का 400 ही हम लोग को चाहिए, साथ में a square, इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस 400 a square हो जाएगा। अब यहाँ से क्या कीजिए, 2a यहाँ से कॉमन ले लीजिए, तो 2a common लेंगे तो यहाँ पे a minus कितना बचेगा, 8 बचेगा, प्लस 25 यहाँ से कॉमन ले लीजिए तो ये बचेगा a minus 8 equal to 0। आगे देखिए ये हो जाएगा a minus 8, ये हो जाएगा 2a plus 25 equal to 0। आगे देखिए अब इसे आगे देखिए लिखेंगे यहाँ पे if a minus 8 equal to 0, यहाँ से a equal to कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, and 2a plus 25 equal to 0, ये हो जाएगा 2a equal to minus 25, यहाँ से a equal to हो जाएगा माइनस 25 अपॉन में 2। तो देखिए a क्या होता है, लेंथ होता है, सेंटर से वर्टेक्स का जो डिस्टेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, a बोलते हैं। तो a कभी नेगेटिव नहीं होता, ये लिखेंगे not possible, not possible. तो a का वैल्यू कितना मिल गया हम लोग को, 8 मिल गया। अब दोस्तों देखिए इस a का वैल्यू हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पुट कर देंगे। देखिए यहाँ पे तो देखिए b square equal to 9 into 8 upon में कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। एक जगह हम लोग 8 पुट किए यहाँ पे, 2 से कैंसिल हो गया 4 टाइम्स में, तो बी स्क्वायर इक्वल टू मिल गया हम लोग कितना, 9 4 या 36। देखिए बी स्क्वायर का वैल्यू पता है और हम लोग ए का वैल्यू यहाँ पता है, तो इक्वेशन हम लिख सकते हैं। देखिए नेक्स्ट पेज में देखिए इसे आगे लिखे हैं therefore required equation of hyperbola. हम लोग इक्वेशन 1 लेट किए थे y square upon में a square minus x square upon में b square equal to 1। ये y square upon में ए स्क्वायर, ए का वैल्यू है 8, 8 का square minus x square upon में बी स्क्वायर का वैल्यू कितना आया था 36 इक्वल टू 1। देखिए इसका फाइनल आंसर हम लोग को हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन में 64 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में 36 इक्वल टू 1। ये दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 22 का। I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छा से कीजिएगा। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 23। देखिए क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि find the equation of the hyperbola whose foci का कोऑर्डिनेट हमें दिया गया 0, plus minus root under 14 and passing through the points P 3, 4। ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या कह रहा है कि हाइपरबोला का इक्वेशन निकालिए जिसका फोकी का कोऑर्डिनेट कितना दिया गया 0, प्लस माइनस रूट अंडर 14 और हाइपरबोला जो है P point से पास कर रहा है जिसका कोऑर्डिनेट हम लोगों को 3, 4 दिया गया है। यहाँ पर लिखेंगे since x coordinate of foci is 0, so it is a vertical hyperbola। इतना बात इसे समझ में आ रहा है। यहाँ पे x coordinate 0, इसीलिए क्या हो जाएगा ये y axis के अलोंग होगा हाइपरबोला। y axis के अलोंग जो होता है उसको क्या बोलते हैं, वर्टिकल हाइपरबोला बोलते हैं। यहाँ पे लिखेंगे कि गिवन में तो यहाँ पे लिखिए देयरफॉर इक्वेशंस, इक्वेशन इसका क्या हो जाएगा वर्टिकल हाइपरबोला का y square upon में a square minus x square upon में b square equal to 1। इसका वैल्यू दोस्तों हम लोग को निकालना है, इसको हम लोग इक्वेशन 1 मान लिए। अब यहाँ पे लिखेंगे गिवन, लिखेंगे गिवन फोकाई का कोऑर्डिनेट कितना दिया गया, फोकाई कोऑर्डिनेट दिया गया 0, प्लस माइनस रूट अंडर 14। जो y axis के अलोंग हाइपरबोला होता है उसका फोकाई कोऑर्डिनेट कितना होता है 0, प्लस माइनस क्या होता है c होता है। यहाँ से c equal to कितना हो जाएगा रूट अंडर 14। यहाँ से दिया हम लोगों को इंफॉर्मेशन मिलता है। अब यहाँ पे देखिए लिखेंगे since this parabola this hyperbola since this hyperbola passes through the point P जिसका कोऑर्डिनेट 3, 4 है, so this point must be satisfy must be satisfy given equation. Given equation क्या हुआ इसका मतलब, यह हाइपरबोला जो है सो P point से क्या कर रहा है, पास कर रहा है, तो जाहिर सी बात है ये पॉइंट P जो होगा इस हाइपरबोला ही पे होगा। इसका मतलब है कि ये पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, यानी कि x के जगह पे इसमें क्या कीजिए 3 पुट कीजिए और y के जगह पे इसमें क्या कीजिए 4 पुट कीजिए। तो लिखेंगे कि put x equal to 3 and y equal to 4 in equation 1। तो क्या हो जाएगा देखिए, तो y square starting में क्या है y square, तो y का वैल्यू कितना 4, ये हो जाएगा 4 का स्क्वायर अपॉन में a square minus 3 का स्क्वायर अपॉन में b square equal to 1। आगे देखिए तो 4 का स्क्वायर 16 अपॉन में a square minus 9 upon में b square equal to 1। अब यहाँ पे इसका हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ये हो जाएगा 16 b square minus 9 a square equal to 1। आगे देखिए अब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे कर लेंगे, ये हो जाएगा 16 b square minus 9 a square equal to a square b square. इसको हम इक्वेशन 2 लेट कर लेंगे। आगे देखिए, अब देखिए हम लोगों को ए एंड बी का वैल्यू पता होना चाहिए। सी का वैल्यू दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या है पता है, यहाँ पे सी का वैल्यू कितना 14 है। तो देखिए हम लोग जानते हैं, देखिए यहाँ पे we know that, यहाँ पे देखिए लिखेंगे we know that c equal to क्या होता है root under a square plus b square. C square equal to कितना हो जाए a square plus b square. तो सी का वैल्यू कितना है रूट अंडर 14। देखिए यहाँ पे सी का वैल्यू कितना है रूट अंडर 14 है, ये वाला वैल्यू पुट कीजिए यहाँ पे, ये हो जाएगा रूट अंडर 14 का square equal to a square plus b square. Square से रूट कैंसिल हो जाएगा तो 14 इक्वल टू हो जाएगा a square plus b square. ये हो जाएगा 14 minus a square equal to b square. इसको हम इक्वेशन 3 लेट कर लेते हैं। तो बी स्क्वायर का वैल्यू कितना हो गया, बी स्क्वायर का वैल्यू हो गया 14 माइनस ए स्क्वायर। इसमें क्या कीजिए पुट कर दीजिए, तो लिखेंगे पुट, लिखेंगे now put b square equal to 16 minus sorry 14 minus b square equal to 14 minus a square in equation 2 we get, देखिए क्या हो जाएगा, हो जाएगा 16 बी स्क्वायर, बी स्क्वायर जब कितना है 14 माइनस ए स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा 9 a square equal to A square as it is, a square into b square, तो बी स्क्वायर जगह हम लोग क्या किए 14 माइनस ए स्क्वायर। यहाँ समझिए कि इस इक्वेशन में हम लोग क्या किए हैं, बी स्क्वायर के जगह पे क्या किए हैं 14 माइनस ए स्क्वायर पुट किए हैं। आगे इसको सॉल्व कीजिए। अब देखिए इससे आगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो 16 से इसको मल्टीप्लाई करें, देखिए 16 इंटू 4 होता है 224 माइनस 16 ए स्क्वायर, ये हो जाएगा minus 9 a square equal to ये हो जाएगा 14 ए स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस ए का पावर 4। आगे देखिए तो 224, देखिए minus 16 a square minus 9 square कितना हो जाएगा माइनस 25 ए स्क्वायर, इस दोनों टर्म को लेफ्ट में लाइए तो हो जाएगा माइनस 14 ए स्क्वायर और plus a to the power 4 equal to 0। अब इसे आगे देखिए तो हो जाएगा 224, ठीक है माइनस 25 और माइनस 14, ये हो जाएगा minus 39 a square plus a to the power 4 equal to 0। आगे देखिए हाईएस्ट पावर को पढ़ लिखते हैं a to the power 4 minus 39 a square plus 224 equal to 0। अब हम क्या करें, इसको मिडिल टर्म में स्प्लिट करेंगे। देखिए नेक्स्ट पेज में, अब देखिए इससे आगे पिछला पेज में दोस्तों हम लोग रिजल्ट ये आया था a to the power 4 minus 39 a square plus 224 equal to 0। अब इसको क्या करें, मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे तो यहाँ नहीं कुछ है तो यहाँ पे 1 है, तो मल्टीप्लाई करने पर 224 आना चाहिए और ऐड सब्ट्रैक्ट करने पर कितना चाहिए माइनस 39 आना चाहिए। तो हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल रहे हैं। अब इसको पेयर लगाइए, यहाँ पे देखिए 2 into 2 into 2 into 2 into 2 कितना होगा 32 हो जाएगा ये पांचों का, और यहाँ पे 7, तो माइनस 32 और माइनस 7 हो जाएगा माइनस 39 हो जाएगा, और इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा प्लस 224 हो जाएगा। तो लिखिए a square sorry a to the power 4 minus 32 a square minus 7 a square plus 224 equal to 0। आगे देखिए इसमें से क्या कीजिए a square common, a square common लेंगे तो ये बचेगा a square minus 32 minus 7, यहाँ से कॉमन ले लीजिए तो बचेगा ए स्क्वायर, माइनस कॉमन लिया है माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस 7 को डिवाइड कर दीजिए, ये हो जाएगा 7 3 जा 21 बचा 1, 7 2 जा 14 इक्वल टू 0। तो इस दोनों से कॉमन ले लीजिए ए स्क्वायर माइनस 32 और यहाँ पे a square minus 7 equal to 0। आगे देखिए तो लिखेंगे यहाँ पे a square if a square minus 32 equal to 0। इससे आगे देखिए यहाँ पे a square minus 32 equal to 0, तो यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा 32। अब दोस्तों देखिए ये वैल्यू पॉसिबल नहीं होगा, देखिए not possible यहाँ पे लिखेंगे।
अब यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे not possible क्यों हुआ, ए स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पॉजिटिव आ रहा था, यहाँ पे not possible क्यों हुआ। देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर का वैल्यू पुट कीजिए इसमें, पिछला पेज हम लोग 14 minus a square equal to b square है, 14 माइनस ए स्क्वायर जब कितना हो गया 32 इक्वल टू बी स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस 18 इक्वल टू बी square. देखिए बी स्क्वायर का वैल्यू क्या हो गया, निगेटिव हो गया। यहाँ से बी का वैल्यू निकालेंगे तो ये रूट अंडर माइनस 18 हो जाएगा, तो ये इमेजिनरी रूट्स हो गया, इसीलिए क्या हो जाएगा, पॉसिबल नहीं होगा। तो ये वैल्यू पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि ये वैल्यू रखने पे बी स्क्वायर का वैल्यू क्या है, निगेटिव आ रहा है, और बी क्या होता है, बी क्या होता है, लेंथ होता है, लेंथ कभी भी निगेटिव नहीं होता है। अब यहाँ पे लिखेंगे if second वाला pair a square minus 7 equal to 0, यहाँ से ए स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा 7। ये वैल्यू होगा दोस्तों, क्यों, देखिए हम ए स्क्वायर पुट करते हैं, देखिए 14 minus a square equal to कितना हो जाएगा बी स्क्वायर, यहाँ वैल्यू पुट कर दीजिए, ये हो जाएगा हम लोगों को 14, देखिए ये हो जाएगा 14 minus a square, a square का वैल्यू कितना 7 इक्वल टू बी स्क्वायर, तो यहाँ से बी स्क्वायर का वैल्यू कितना आ गया है 7। तो ये पॉसिबल है क्योंकि बी स्क्वायर क्या आ गया, पॉजिटिव में आ गया। अब लिखेंगे therefore required equation, therefore required equation of hyperbola क्या हो जाएगा, जिसको हम लोग 1 लेट किए थे वाई स्क्वायर अपॉन में a square minus x square upon में बी स्क्वायर इक्वल टू 1। इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर। देखिए ए स्क्वायर का वैल्यू कितना है, a square and b square दोनों का वैल्यू कितना है 7 है, इसमें पुट कर दीजिए, तो हो जाएगा 7 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन में 7 इक्वल टू 1। अब यहाँ पे इसका एलसीएम ले लीजिए, तो 7 इसका एलसीएम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा y square minus x square equal to 1। अब इसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे कर लीजिए, तो ये हो जाएगा y square minus x square equal to 1 7 y, देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा y square minus x square equal to 7 into 1 हो जाएगा 7। तो यही दोस्तों इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 23 का। I hope दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने का तरीका यदि आप लोग पसंद आए तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों कमेंट कर जरूर बताइए कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आया कि नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.